हेलो फ्रेंड, NaturoPathy Clinic में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर नशे की लत हो गई है, वो चाहे किसी भी प्रकार की नशे की लत हो, तो उसका ट्रीटमेंट हम कैसे एक्यूप्रेशर पॉइंट के द्वारा सेल्फ ट्रीटमेंट से घर पर बैठे कर सकते हैं उसका इलाज। तो इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो आइए हम जान लेते हैं कि नशे की लत वो कौन-कौन सी हो सकती है। वो drugs की लत हो गई, या फिर alcohol की लत हो गई, smoking की लत हो गई, या फिर सुपारी चबाने की अगर ऐसी लत है, आपको नशा करने की कोई आदत हो गई, आप उसके बिना रह नहीं पा रहे हैं, तो ये बहुत ज़रूरी है कि आपको कोई भी नशा आपको हद से ज़्यादा आपके शरीर में ऑर्गन्स को डैमेज करता है, तो उससे आपको कई सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। तो उसका बहुत लोग कोशिश करते हैं कि हम नशा छोड़ दें, बट वो कर नहीं पाते हैं ऐसा। तो अगर इस चीज़ों से आप परेशान हैं तो इस एक्यूप्रेशर पॉइंट पे आपको प्रेशर देना पड़ेगा। हम आगे देख लेते हैं कि वो एक्यूप्रेशर पॉइंट कहाँ कहाँ पे है हमारे शरीर में, जिस पॉइंट पे आप प्रेशर दे करके उसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं। तो आइए हम देख लेते हैं कि वो फर्स्ट एक्यूप्रेशर पॉइंट कहाँ पे है। तो ये फर्स्ट एक्यूप्रेशर पॉइंट है T H five acupressure point. ये हमारे हैंड के आउटर गेट पे होता है, आप देख सकते हैं जहाँ पर रेड कलर का मार्क दिख रहा है। नेक्स्ट एक्यूप्रेशर पॉइंट है H.7, ये हार्ट मेरिडियन का सेवन नंबर का एक्यूप्रेशर पॉइंट है। ये हमारे पिंकी फिंगर के स्टेट में नीचे जहाँ पर रेड कलर का मार्क दिख रहा है वहाँ पे होती है। नेक्स्ट एक्यूप्रेशर पॉइंट है GV 20 acupressure point, governing vessel का बीसवें नंबर का एक्यूप्रेशर पॉइंट है। ये एक्यूप्रेशर पॉइंट हमारे टॉप ऑफ हेड पे पाई जाती है, आपको ब्लैक कलर का मार्क दिख रहा है वहाँ पे। नेक्स्ट है Li4 acupressure point, ये लीवर मेरिडियन का तीसरे नंबर का एक्यूप्रेशर पॉइंट है। इसका लोकेशन हमारे पैर में होता है, आप देख सकते हैं ऐसे आपको स्ट्रेट लाइन करके दिखाया गया है कि एग्जिट है कहाँ पे, तो रेड कलर का जहाँ पे मार्क दिख रहा है यहाँ पे है, ये दोनों पैर में होगी एक्यूप्रेशर पॉइंट। नेक्स्ट है Li4 acupressure point, ये लार्ज इंटेस्टाइन का चौथे नंबर का एक्यूप्रेशर पॉइंट है। ये एक्यूप्रेशर पॉइंट हमारे थंब और इंडेक्स फिंगर के बीच में आपको रेड कलर का मार्क जहाँ पे दिख रहा है यहाँ पे एक्यूप्रेशर पॉइंट है ये। तो ये जो सारे एक्यूप्रेशर पॉइंट आपको इमेजेस में दिखाए गए हैं, GV 20 को छोड़ करके GV 20 top of head पे है, वो सिंगल एक्यूप्रेशर पॉइंट है, और बाकी के एक्यूप्रेशर पॉइंट बाईलेटरल है, दोनों हाथों में होंगे और दोनों लेग्स में होंगे। तो आपको दोनों जगह पे प्रेशर देना है, आपको डेली प्रेशर देना है, उसमें दिन में तीन बार प्रेशर देना है, दो से तीन मिनट के लिए आप कंटिन्यू इस ट्रीटमेंट को आजमाइए, पॉइंट को स्टिमुलेट करिए, एक्यूप्रेशर पॉइंट दे के देखिए, आप जो नशे की लत से परेशान हो गए हैं धीरे धीरे आप उसकी आदत को छोड़ देंगे। इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। Thank you.